हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। सुपर फास्ट रिवीजन में आज आप लोग सीखने वाले हैं एल्कीन बनाने की प्रयोगशाला विधि। बिल्कुल सिंपल है, यदि आप लोग डायग्राम बना लिए बच्चों तो यूं आसानी से आप पांच से दस मिनट में इसे तैयार कर सकते हैं। देखिए, आपके पास एक गोल पेंदयुक्त फ्लास्क है। जब हम एल्कीन बनाते हैं बच्चों, वो एल्कोहल और H2SO4 के क्रिया से, मतलब दो ही पदार्थ से हमारा एल्कीन बन जाता है। लेकिन इस लंबे प्रोसेस को थोड़ा सा नियंत्रित करने के लिए हम यहां पर रेत और एल्यूमिनियम सल्फेट भी मिलाते हैं ताकि इसका झाग ना बन सके। जैसे हम एक गोल पेंदयुक्त फ्लास्क लेते हैं, इसमें एल्कोहल और H2SO4 की कुछ मात्रा लेकर के गर्म करते हैं। जब गर्म करेंगे बच्चों तो हमारा जो एल्कीन है मिल जाएगा लगभग 150 से 170 डिग्री सेल्सियस ताप पर। लेकिन ये जो रेत है और जो एल्यूमिनियम सल्फेट, ये मिलाया क्यों जाता है? ताकि झाग उत्पन्न ना हो। अब जब बच्चों यहां पर आपका एल्कीन बनता है तो इसके साथ साथ सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड की अशुद्धियां भी होती है। इसलिए यहां पर आप देख सकते हैं दो और बोतल होते हैं जिसमें आपका H2SO4 और KOH का मिश्रण, मतलब एक प्रकार से H2SO4 और KOH भरा रहता है अलग-अलग फ्लास्क में। तो यहां पर हम बात करते हैं कि जो H2SO4 होता है ये SO2 को अवशोषित कर लेता है, मतलब जो अशुद्धियां होती है एल्कीन में SO2, और जो आपका KOH है बच्चों ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड की अशुद्धि को अवशोषित कर लेता है, जिससे शुद्ध हमारा क्या बनता है, एल्कीन मतलब एथिलीन बनता है। और उसे हम यहां पर देख सकते हैं, यहां पे पानी है और यहां पर जो आपका एथिलीन एकत्रित हो जाता है, यानी ये गैस जार होता है तो नीचे पानी भरा रहता है, बुलबुले के रूप में ये ऊपर जाकर के एकत्रित हो जाता है। इस तरीके से आप एथिलीन या एल्कीन बना सकते हो। अभी आप एक सिर्फ नॉर्मल तरीके से समझा रहा हूं, वैसे बन जाएगा यार, एक दो बार आप समझने की कोशिश करो कि जब भी हम प्रयोगशाला में क्या बनाते हैं, एल्कीन बनाते हैं। क्या बनाते हैं बच्चों, एल्कीन। तो एल्कीन बनाने के लिए अपन को क्या क्या लेना पड़ता है, मेन रूप से आपका है H2SO4 alcohol, मतलब प्राथमिक एल्कोहल को H2SO4 के साथ 170 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करते हैं तो एल्कोहल से एक जल का अणु निकल जाता है और निर्जलीकरण के कारण यहां पे आपका बन जाता है क्या, एल्कीन। समीकरण से भी समझाऊंगा। फिलहाल सबसे पहले आप देखो, एक गोल पेंदुक्त फ्लास्क लेते हैं। इस गोल पेंदुक्त फ्लास्क में अपन क्या लेते हैं, एल्कोहल लेते हैं और H2SO4 इसका मिश्रण ले लेते हैं। साथ में रेत और एल्यूमिनियम सल्फेट का मिश्रण मिलाते हैं। क्यों? क्योंकि ताकि रेत का जो मिश्रण है बच्चों झाग उत्पन्न नहीं होने देता है और अभिक्रिया लगभग 140 से 50 डिग्री सेल्सियस ताप पर तो संपन्न हो ही जाती है। आसवन फ्लास्क गोल पेंदुक्त होता है, इसमें एक थर्मामीटर लगा रहता है, ये थर्मामीटर, और ये एक आपका बिंदु, बिंदु पाती कीप, ये कीप होता है जिसकी सहायता से हम एल्कोहल और सांद्र H2SO4 धीरे धीरे करके डालते जाते हैं। भाई इसमें मात्रा कम होती जाएगी।
तो एल्कोहल और H2SO4 डालते जाते हैं, अभिक्रिया संपन्न होती रहती है। तो एक बिंदुपाती कीप तथा निकास नली लगा रहता है, ये निकास नली है, ठीक है। निकास नली का जो दूसरा है तो दो वाष्प बोतल से जुड़ा रहता है। देखिए दो बोतल है जिनमें क्रमशः H2SO4 और KOH भरा रहता है। ये काम क्या करता है कि भाई साहब जब यहां से आपका एल्कीन बनता है, मतलब एथिलीन बन रहा होता है, तो इसमें जो अशुद्धियां रहती है सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, तो H2SO4 sulphur dioxide और आपका ये जो है KOH जो है CO2 की अशुद्धियों को अवशोषित कर लेता है, जिससे शुद्ध आपका एथिलीन गैस प्राप्त होता है, जिसे गैस जार में एकत्रित कर लिया जाता है। ये पूरा संपूर्ण मतलब मेथड हो गया। अब थोड़ा सा इसकी अभिक्रिया को समझते हैं, फिर से आपको समझाऊंगा। तो हमने क्या कहा, हमारे पास है मान लीजिए एथिल अल्कोहल, प्राथमिक अल्कोहल में हम एथिल अल्कोहल ले लेते हैं, जिसका सूत्र होता है C H three C H two O H, यही है ना, ठीक है। हम H2SO4 से क्रिया कराते हैं तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं H H S O four, क्योंकि H2SO4 वही चीज है। अब यहां से बच्चों OH और H क्या बनाएगा, H2O बाहर हो जाएगा। लगभग ये 140 डिग्री सेल्सियस ताप पर संपन्न होता है, H2O बाहर होता है। तो क्या बचा यहाँ पे, CH3 CH2 HSO4। अब ये संपन्न नहीं हुआ, प्लस H2O तो प्लस H2O कर देते हैं। अगले स्टेप में क्या होता है बच्चों, हमारे पास है CH3 CH2 HSO4 है। इसको थोड़ा सा और टेम्परेचर जब मिलता है लगभग 170 डिग्री सेल्सियस ताप पर, तो ये H जो है बच्चों, ये H जो है इससे एक H लेता है, तो यहां पर बचता है CH2 और यहां पर CH2 है ही है, तो आपका H2SO4 फिर से अलग हो गया। तो कहीं ना कहीं यहां पे द्विबंध लगाएंगे कार्बन की वैलेंसी के लिए, यही आपका दो कार्बन का एथिलीन कहेंगे, क्योंकि दो कार्बन को H से और यहां पर एल्कीन है तो एथिलीन बन गया। सिंपल तरीका से आपने समझा कि प्राथमिक एल्कोहल और H2SO4 की क्रिया के फलस्वरूप हाइड्रोजन और OH, मतलब यहां से एल्कीन बनाने के लिए जो हम एल्कोहल प्रयोग करते हैं उस एल्कोहल से जल का अणु निकलता है और हमारा एल्कीन बन जाता है। अब इसकी प्रोसेस आपको फिर से एक बार समझा देता हूं, बाकी कंप्लीट हो गया। देखिए भाई साहब, जब भी हम एक आ, कोई भी एल्कीन का यौगिक बनाना चाहते हैं तो अपन एक गोल पेंदु फ्लास्क लेते हैं। इसमें अपन क्या करते हैं, प्राथमिक एल्कोहल H2SO4 लेते हैं। इसमें मिश्रण रेत और Al2SO4 का मिश्रण डालते हैं ताकि झाग उत्पन्न ना होने दे। लगभग 140 डिग्री सेल्सियस ताप पर संपन्न होता है। ये जो आसवन फ्लास्क है इसमें देखो बिंदु पाती कीप लगा रहता है बच्चों, साथ में एक थर्मामीटर लगा रहता है, निकास नली रहता है। निकास नली का दो बोतल से संबंध होता है जिसमें क्रमशः H2SO4 KOH भरा रहता है। जब हम इसको गर्म करते हैं बच्चों तो अभिक्रिया संपन्न होती है और आपका एथिलीन बनता है, साथ में कुछ अशुद्धियां होती है। वो अशुद्धि सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड है। ये अशुद्धियां क्रमशः जब इन बोतलों से होकर जाता है तो H2SO4 SO2 को अवशोषित कर लेता है और KOH जो होता है बच्चों CO2 को अवशोषित कर लेता है। जो शुद्ध एथिलीन प्राप्त होता है उसे गैस जार में एकत्रित कर लेते हैं। ठीक है, मतलब यहां पर गैस जार है जिसमें जल भरा रहता है, इसके ऊपर ये एकत्रित हो जाता है। ठीक, चीजें क्लियर। तो चलिए यहां पर लिखा हुआ है बच्चों, समय ज्यादा हम नहीं लेते हैं इसलिए तो आपको बोलते हैं कि कम समय में रिवीजन कराने का दायित्व तो हमारा है। आप बताओ तो सही कि किस पर वीडियो चाहिए। प्राथमिक अल्कोहल को सांद्र H2SO4 के अधिक के साथ 170 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करने से अल्कोहल में से एक जल का अणु निकल जाता है और निर्जलीकरण के फलस्वरूप एल्कीन प्राप्त हो जाता है। आप यहां पर देख सकते हैं बच्चों, सेम प्रोसेस हमने बताया, H2O बाहर हो गया। अब क्रिया तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी, इसको मैंने समझाई दिया। अगले स्टेप में एक H यहां से लेता है और H2SO4 पुनः हो जाता है। देखिए यहां पर देखिए एक गोल पेंदी वाले फ्लास्क में अल्कोहल तथा सांद्र H2SO4 लेते हैं। इस मिश्रण में एल्यूमिनियम सल्फेट तथा रेत मिलाते हैं जो कि झाग उत्पन्न नहीं होने देता तथा अभिक्रिया 140 डिग्री सेल्सियस ताप पर संपन्न हो जाती है। आसवन फ्लास्क में या गोल पेंदी वाले फ्लास्क में एक थर्मामीटर बिंदु पाती कीप और एक निकास नली लगी रहती है। जो निकास नली का दूसरा सिरा है दो बोतलों से जुड़ा रहता है जिसमें सांद्र H2SO4 KOH भरा रहता है। बिंदुपाती कीप की सहायता से अल्कोहल सांद्र H2SO4 के मिश्रण में गिराते हैं। मतलब यहां से ये जो बिंदुपाती कीप है इसमें से अल्कोहल और सांद्र H2SO4 गिराते हैं और गर्म करते हैं तो एथिलीन गैस प्राप्त हो जाता है। एथिलीन गैस में सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड की अशुद्धियां भी होती है जो क्रमशः H2SO4 तथा KOH में अवशोषित हो जाती है और शुद्ध एथिलीन गैस को गैस जार में जल के ऊपर एकत्रित कर लेते हैं। तो जिसको भी यदि इसका प्रॉपर नोट्स बनाना है तो स्क्रीनशॉट ले लें। बाकी हमारे चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए आपके पास नहीं है तो कंटेक्ट नंबर लिख लेना nine six eight five two nine nine one four nine, ये मेरा पर्सनल नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर लें। हंड्रेड रुपीज चार्ज है, प्रॉपर रूप से हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।